नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग। सोमवार सुकुमार में आज हम पढ़ने जा रहे हैं अद्भुत कांकरा, यानी कि ajuuba kenkra। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। राक्षसों की तरह जो केकड़ा है उसकी जो चेहरा है ना, वो वैसा बहुत भीषण तो नहीं है, लेकिन उसके शरीर का जो रंग है वो बहुत सुंदर भी है। लेकिन फिर भी तब इसको क्यों हम राक्षस, राक्षस केकड़ा क्यों बोलते हैं? राख, राक्षस बोलने की एकमात्र कारण अगर हम ढूंढें तो ये ही मिला था कि इसका शरीर का जो क्या बोलूँ, मतलब साइज़ है ना, वो ही बहुत बड़ा एक राक्षस के अगर वो उसके जो दोनों जो क्लैंप्स हैं, आगे वाले जो क्लैंप्स है उसको, जिसको हम कहते हैं दाढ़ा, मतलब सामने वाले उसका तो छः पॉट्स होते, पैर होते हैं, तो सामने वाले पहले जो दो, दो पैर होते हैं उनको अगर विस्तृत करके देखा जाए तो दोनों के बीच में कितनी जगह होती है पता है? दस या बारह हाथ, इतना ज़्यादा। ये, ये बात तो है मेल केकड़े के बारे में, लेकिन जो फीमेल केकड़ा है उसकी जो बीवी है उसको तो और अवर सवर में तो युद्ध लड़ना नहीं पड़ता, तो इसलिए उसका इतना बड़ा दाढ़ा यानी कि इतने बड़े फ्रंट, फ्रंट लेग्स भी नहीं है। ये जो केकड़ा है ये जापान के दे, जापान देश के समुंदर के पानी में रहता है और वहीं जो तट के पास जो समुंदर का जो काई जमा हुआ पत्थर होता है उसके अंदर ये सारे राक्षसी केकड़ा छुप के छुपाते रहते हैं। हम्म, तो इनका नाम राक्षसी हो, राक्षस है ठीक है, लेकिन ये लोग बहुत, बहुत ही कोमल स्वभाव के होते हैं, इसीलिए विभिन्न प्रकार के ऑक्टोपस मछली इनको देखते ही इनको खाने के लिए टूट पड़ते हैं और विभिन्न प्रकार के काई, स्पंज, प्रवाल इनके ऊपर अपना डेरा डाल देते हैं और डेरा डाल के इनको एकदम गायब ही कर देते हैं भाई, इसलिए इनको ढूंढ के पाना बहुत ही मुश्किल होता है। और भी कुछ केकड़े हैं जिनको कहा जाता है गेछो कांकरा। गेछो मतलब पेड़ में चढ़ने वाले केकड़े। ये लोग सही में पेड़ में चढ़ते हैं या नहीं, पहले लोगों में इस, इस तथ्य को लेकर बहुत ही डिस्प्यूट था, लेकिन ये लोग नारियल के पेड़ के ऊपर चढ़ के वहाँ से डाब यानी कि नारियल तोड़ के ला, लाते हैं, ये कभी-कभी सुनने में आता है, लेकिन ये भरोसे इसका कोई प्रमाण अभी तक सही मायने में नहीं मिला। जो भी हो, थोड़ा सा ही चढ़े या बहुत ज़्यादा ही चढ़े पेड़ में, नारियल तोड़ के लाए और ना भी तोड़ के लाए, लेकिन ये लोग पेड़ में चढ़ने में और नारियल खाने में बहुत ही माहिर होते हैं। प्रशांत महासागर के कुछ छोटे छोटे जो द्वीप हैं, ये उन द्वीपों में ये केकड़ा, केकड़े रहते हैं। वहाँ पर नारियल के पेड़ का तो कोई अभाव है नहीं और नारियल मिट्टी में जहाँ तक गिरता है, बस हमारे ये पेड़ वाले केकड़े आक्रमण बोल के उसके ऊपर कूद पड़ते हैं। पहले वो लोग क्या करते हैं पता है, वो नारियल को उसके ऊपर से जो फाइब्रस पार्ट है उसको अलग कर लेते हैं, जिसको बांग्ला में कहते हैं छोबड़ा। और फिर वो अपने बिछौना बनाने के लिए <laughs> उसी नारियल के उस फाइब्रस पार्ट को काम में लगाते हैं। हम्म और फिर नारियल के जो तीन छोटे छोटे आँखें आँखें हैं, वहाँ से वो लोग एक होल बना के फिर अपना सामने वाला जो फ्रंटल टेलीस्कोपिक वो उसको पूरा चलान कर देते हैं और फिर अच्छे से खूब मज़े से नारियल खा लेते हैं। और वो लोग अपने सामने वाले दो पैरों से या हाथों से जो भी बोलो भाई, वो जो इतना शक्तिशाली होते हैं कि पूरा नारियल को पिचक के तोड़ डालते हैं। हम्म लेकिन तब भी इंसान इनको पकड़ने में कोई कमी नहीं रखते। दो उनके ये तो बहुत ही आ, आसान है समझना कि वो अपने उन दाढ़ों से किसी भी इंसान को इंसान की हड्डियों को वो लोग तोड़ सकते हैं। अच्छा इंसान क्या करते पता है? इन केकड़ों को पकड़ते हैं और फिर उनके पैर में जो चर्बी होता है वहाँ से वो लोग तेल निकालते हैं। वहीं के कुछ सुअर होते हैं, जंगली सुअर, उन लोग वो लोग इन केकड़ों के जो होल होते हैं ना उसको खोद के वहाँ से ये केकड़ों को निकाल के खा जाते हैं। तो भाई ये केकड़े, ये जो पेड़ों वाले जो केकड़े हैं, ये राक्षस केकड़े के तरह बड़ा तो नहीं है, बड़े तो नहीं है, लेकिन बहुत छोटे भी नहीं हैं। एक बार क्या किया गया पता है, ऐसे ही एक पेड़ों वाले केकड़े को एक मजबूत टीन के बॉक्स में बंद करके उस बॉक्स को बांध के रख दिया गया था। लेकिन दूसरे दिन क्या देखा गया पता है, वो जो केकड़ा है ना, वो बॉक्स के एक साइड को पूरा पिचका के वहाँ से एक होल बना के वहाँ से निकल के चला गया है। सोचो कितनी बुद्धिमान है। तो दोस्तों यही रहा आज का, आज की अद्भुत केकड़ों की कहानी। तो या आ, क्या बोलूँ, अभी अच्छे से रहिए, खुश रहिए। और ये देर होने के कारण यही है, तबीयत थोड़ी सी नासाज है, इसीलिए मैं इससे पहले मतलब रिकॉर्ड ही नहीं कर पाई, रिलीज़ ही नहीं कर पाई। तो चलिए अच्छे से रहना सारे लोग, शुभमस्तु।